नमस्ते। तो मौसम जो है वो बादल जो है वो छा गए थे और अभी बारिश जो है वो हल्की हल्की हो रही है, बूंदाबांदी हो रही है। ठंड की बात करें तो काफ़ी ठंड जो है वो धर्मशाला में भी बढ़ गई है। अगर धौलाधार की ऊंची पहाड़ियों की बात करें तो बर्फबारी भी इन पर हो रही है। नीचे Live तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि किस तरीके का मौसम इस वक्त धर्मशाला में बना हुआ है। हालांकि मौसम विभाग की माने तो किसी भी तरह का कोई अलर्ट जो है वो जारी नहीं किया गया था बारिश को लेकर के, लेकिन अचानक मौसम ने करवट जो है वो बदली है। और अगर धर्मशाला की बात करें तो काफ़ी ठंड इस वक्त धर्मशाला में हो चुकी है। Live तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कचहरी चौक से और लगातार मौसम जो है वो बारिश वाला बना हुआ है। आप देख सकते हैं पहाड़ों की ओर और बर्फबारी पहाड़ों पे हो रही है और नीचे जो है वो हल्की बूंदाबांदी जो है वो हो रही है। हालांकि बारिश की जो संभावना है वो भी कहीं ना कहीं अब बढ़ गई है क्योंकि बादल जो है वो धर्मशाला में छाए हुए हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें किसानों की तो बारिश अगर होती है तो कहीं ना कहीं किसानों को काफ़ी राहत जो है वो इससे मिलेगी। हालांकि लंबे समय से बारिश का इंतज़ार जो है वो किसान कर रहे हैं। कहीं ना कहीं सूखी ठंड जो है वो बड़ी क्षेत्र में बड़ी थी, जिसके चलते अस्पताल में भी सूखी खांसी और सर्दी जुकाम के जो मामले थे दिन प्रतिदिन बढ़ रहे थे। लेकिन जिस तरीके से पहले बारिश हुई है और अब भी बारिश की संभावना जो है वो बनी हुई है, उससे साफ हो गया कि कहीं ना कहीं राहत जो है वो ज़रूर किसानों को मिलेगी। इस तरह Live तस्वीरें और बारिश धर्मशाला में बूंदाबांदी जो है वो शुरू हो चुकी है। आसमान की तरफ रुख करें तो आप देख सकते हैं कहीं बादल है और कहीं मौसम जो है वो साफ दिख रहा है। तेज हवाएं भी धर्मशाला में अगर मौसम की बात करें तो यहाँ इस वक्त हो रही है। Live तस्वीरें और मौसम जो है वो काफ़ी ठंडा इस वक्त का है और कहीं ना कहीं ये भी उम्मीद जताई जा रही है क्योंकि दिसंबर का महीना है और क्रिसमस जो है वो भी क्योंकि त्यौहार आने वाला है, उसको लेकर के अगर पहाड़ों पर खूब बर्फबारी होती है, निचले क्षेत्रों में बारिश होती है, तो इससे काफ़ी कारोबार जो होटल व्यवसायी है उनका भी होगा और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में टूरिस्ट जो है वो धर्मशाला मैक्लोडगंज पहुंच सकता है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं उम्मीद यही जताई जा रही है कि बारिश हो और पहाड़ों पर खूब सारी बर्फबारी हो, ताकि धौलाधार की जो ये वादियाँ हैं वो सफ़ेद चांदी जैसे दिखी और ज़्यादा से ज़्यादा जो टूरिस्ट है वो धर्मशाला की ओर रुख करें। न्यू ईयर रहने वाला है। इसी के साथ Live तस्वीरें कचहरी चौक से हम आप तक साझा कर रहे हैं। मौसम अपडेट आप तक दे रहे हैं किस तरीके का मौसम इस वक्त बना हुआ है। जिले भर में पूरा जिला जो है वो ठंड की चपेट में है, क्योंकि हल्की बूंदाबांदी जो है वो शुरू हुई है और मौसम पूरा बादल जो है वो आसमान में छाए हुए हैं। देख सकते हैं लाइव तस्वीरों के माध्यम से धर्मशाला के मौसम का हाल हम आप तक बता रहे हैं। बादल आप देख सकते हैं किस तरीके से बादल जो है वो आसमान में छाए हुए हैं और ये देख सकते हैं लाइव तस्वीरें। शाम तक बारिश जो है वो होने के पूरे आसार है, क्योंकि बूंदाबांदी जो है वो अभी शुरू हो गई है, ठंड काफ़ी बढ़ गई है और इस वक्त की ये लाइव तस्वीरें, क्योंकि बारिश किसानों को नहीं बल्कि धर्मशाला वासियों के लिए जो टूरिस्ट पर्यटन का कारोबार करते हैं, जो होटल व्यवसायी है, उनके लिए भी अब बहुत अहमियत जो है वो रखता है, क्योंकि अब पहाड़ों पर बर्फबारी होना भी बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे में अब यही कयास लगाए जा रहे हैं कि बारिश हो और क्रिसमस को लेकर के ज़रूर बर्फबारी हो और जिससे टूरिस्ट जो है वो ज़्यादा संख्या में यहाँ पर पहुँचे। धर्मशाला मौसम अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं, देख सकते हैं लाइव तस्वीरें।